डियर स्टूडेंट, मैं Premaram Chaudhary, प्रवक्ता यांत्रिकी, राजकीय पॉलिटेक्निक महाविद्यालय Jodhpur. आज हम सेकेंड ईयर के सब्जेक्ट ME208 thermodynamic and I.C. Engine, ऊष्मागतिकी एवं अंतर्दहन इंजन के सिलेबस के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। ऊष्मागतिकी एवं अंतर्दहन इंजन के सेकेंड ईयर के सिलेबस में कुल चौदह चैप्टर हैं, जिसमें फर्स्ट तीन बेसिक थर्मोडायनेमिक्स जो कॉन्सेप्ट है और उनके जो लॉज हैं इनके बारे में डिस्कस है, डिस्कशन होगा। नेक्स्ट जो तीन चैप्टर है उसके अंदर स्टीम, स्टीम जनरेशन किस तरीके से, उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या क्या है, बॉयलर की परफॉर्मेंस के बारे में, और उसके बाद वाले जो चैप्टर्स हैं उसके अंदर इंटरनल कंबशन इंजन, टरबाइन और कंप्रेसर के बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट चैप्टर जो दे रखा है basic concept and gas law, इस चैप्टर के अंदर हम ऊष्मागतिकी की बेसिक डेफिनेशन क्या है, फिर जो मात्रा निरपेक्ष और मात्रा सापेक्ष इंटेंसिव एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, अलग अलग जो सिस्टम है open system, close system, isolated system वो क्या होते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। फिर सेकंड जो है इसके अंदर एनर्जी जो है, internal energy, potential energy, kinetic energy, heat क्या है, वर्क क्या है, एंथैल्पी क्या है, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। फिर तीन जो लॉ हैं, Boyle's law, Charles law and Joule's law, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। उसके बाद आदर्श गैस समीकरण जो है, characteristic gas equation, gas constant, universal gas constant, molar specific heat और इन्हीं से रिलेटेड सिंपल न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को हम फर्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। सेकंड जो चैप्टर है लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, इसके अंदर हम बेसिकली तीन laws, zeroth law of thermodynamics, first law of thermodynamics and second law of thermodynamics, इनके बारे में पढ़ेंगे। उसके साथ में कॉन्सेप्ट ऑफ एंट्रोपी क्या होता है वो, साथ ही नॉन फ्लो प्रोसेस है उनके अंदर जो है जैसे कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस है, कांस्टेंट प्रेशर है, आइसोथर्मल है, एडियाबैटिक प्रोसेस है, थ्रॉटलिंग प्रोसेस, इनके अंदर हीट जो है सप्लाइड कितनी है उसका जो फार्मूला है वो डिराइव करेंगे, साथ ही वर्क डन कितना होगा वो डिराइव करेंगे और इनसे रिलेटेड सिंपल न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को हम स्टडी करेंगे। थर्ड जो चैप्टर है अवेलेबिलिटी, इसके अंदर हम उपलब्ध और अनुपलब्ध जो ऊर्जा कितनी होती है टोटल उसके बारे में पढ़ेंगे, साथ ही इफेक्टिवनेस क्या होता है, साथ ही इररिवर्सिबिलिटी जो है फ्लो प्रोसेस और नॉन फ्लो प्रोसेस इनके अंदर किस तरीके से यह होती है उसके बारे में हम पढ़ेंगे।
नेक्स्ट जो है फोर्थ फिफ्थ सिक्स चैप्टर, इसके अंदर भाप की जो प्रॉपर्टीज़ गुणधर्म क्या हैं, किस तरीके से भाप उत्पन्न करते हैं और एक जो बॉयलर है स्टीम जनरेटर्स हैं उनकी परफॉर्मेंस क्या है। तो फर्स्ट जो है फोर्थ चैप्टर, इसके अंदर हम formation of steam and its properties उनके बारे में पढ़ेंगे, किस तरीके से वेट स्टीम क्या होती है, ड्राई स्टीम क्या है, सैचुरेटेड स्टीम क्या है, क्रिटिकल पॉइंट, ट्रिपल पॉइंट ये क्या चीज़ होती है, थर्मोडायनेमिक्स जो प्रॉपर्टीज़ हैं स्टीम की, किस तरीके से उसकी स्पेसिफिक एंथैल्पी क्या है, स्पेसिफिक वॉल्यूम क्या होता है, इंटरनल एनर्जी क्या होता है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। साथ में स्टीम प्रॉपर्टी जो डायग्राम है, किस तरीके से entropy diagram, enthalpy diagram draw होते हैं, प्रेशर एंथैल्पी डायग्राम किस तरीके से ड्रॉ होगा, उसमें किस तरीके से उसकी जो है प्रॉपर्टी वेरी करेगी, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। साथ ही heating and expansion of steam during thermodynamic process के अंदर जो है किस तरीके से जो स्टीम का जो है एक्सपेंशन होगा, किस तरीके से उसकी हीटिंग होगी, साथ ही इंटरनल एनर्जी और एंट्रोपी में क्या क्या चेंजेस होंगे उनको पढ़ेंगे। साथ ही सिंपल न्यूमेरिकल प्रॉब्लम जो कि मॉइलर चार्ट और स्टीम टेबल को लेके कैसे सॉल्व कर सकते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। फिफ्थ जो चैप्टर है स्टीम जनरेटर्स, इसके अंदर हम डिफरेंट जो जनरेटर्स हैं उनके क्लासिफिकेशंस पढ़ेंगे, किस किस तरीके से कौन कौन से जो स्टीम जनरेटर्स या बॉयलर्स हैं जिसके अंदर हम भाप जो है उत्पन्न कर सकते हैं। साथ में कंपैरिजन ऑफ वाटर ट्यूब और फायर ट्यूब बॉयलर्स है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। फिर special characteristic of high pressure जो बॉयलर्स हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। साथ ही introduction to Indian boiler act जो है उसके बारे में कुछ इंट्रोडक्टरी पार्ट जो है वो हम पढ़ेंगे। सिक्स चैप्टर के अंदर हम बॉयलर परफॉर्मेंस जो है उसके बारे में पढ़ेंगे कि एक्चुअल इवोपरेशन क्या होता है, इक्विवेलेंट इवोपरेशन क्या है, फैक्टर ऑफ इवोपरेशन क्या है, बॉयलर की जो एफिशिएंसी है वो किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे। साथ ही हमने जो कोयला बर्न करके जो टोटल हीट एनर्जी दी है बॉयलर को, वो भाप जो अपना उपयोगी कार्य है भाप बनने के साथ साथ उसका कहाँ कहाँ पे लॉसेज हो रहा है उसकी स्टडी करेंगे हम। साथ ही एनर्जी बैलेंस शीट जो है वो बॉयलर के लिए बनाएंगे हम और सिंपल न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स है उनको हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट जो चैप्टर है वो सेकंड पार्ट जो है इसका स्टार्ट होता है सब्जेक्ट का, जिसके अंदर हम डिफरेंट जो गैस पावर साइकिल्स हैं, जैसे कि ये है Otto cycle, diesel cycle, dual जो दोनों का कॉम्बिनेशन होगा वो साइकिल है। जैसे ऑटो साइकिल जो है पेट्रोल इंजन में काम आता है, डीजल साइकिल जो है वो डीजल इंजन में, फिर ड्यूल का है, फिर Atkinson cycle, Joule and Brayton cycle, इसके बारे में पढ़ेंगे। फिर इन्हीं सभी साइकिल्स की जो एफिशिएंसी है, एयर स्टैंडर्ड एफिशिएंसी, वो फाइंड आउट करेंगे और जो कंप्रेशन रेशियो है उसका किस तरीके से इसके ऊपर प्रभाव जो है, effect of compression ratio on efficiency पर किस तरीके से कंप्रेशन रेशियो का प्रभाव पड़ेगा उसको पढ़ेंगे, और इसके साथ ही इनसे related simple numerical problem. Eight chapter के अंदर हम यहाँ से जो है इंटरनल कंबशन इंजन के बारे में स्टडी करेंगे। एट्थ के अंदर diesel engine, petrol engine, two stroke engine, four stroke engine, इनके बारे में जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उनके पढ़ेंगे, उनकी वर्किंग किस तरीके से होती है, उनका वाल्व टाइमिंग जो डायग्राम है वो क्या किस तरीके से हम बनाते हैं, फायरिंग ऑर्डर किस तरीके से किस कंबशन चैम्बर में पहले फायरिंग होगी बाद में किसमें होगी वो किस तरीके से डिसाइड होती है। फिर आईसी इंजन के जो टर्म्स है, ये बोर क्या होता है, स्ट्रोक क्या है, डेड सेंटर क्या है, क्रैंक थ्रो क्या है, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। नाइन्थ जो है पेट्रोल इंजन, इसके अंदर हम डिटेल में पेट्रोल इंजन के अंदर कार्बोरेशन क्या है, एयर फ्यूल रेशियो क्या होता है, किस तरीके से कार्बोरेटर प्रॉपर जो एयर और फ्यूल के मिक्सचर को इंजन को सप्लाई करता है, सिंपल कार्बोरेटर क्या है, उसकी लिमिटेशंस क्या-क्या होती हैं, साथ में सोलेक्स जो कार्बोरेटर है उसके बारे में हम पढ़ेंगे कि किस तरीके से ये वर्क करता है। फिर multi point fuel ignition system M P F I जो सिस्टम है इसके बारे में हम स्टडी करेंगे। उसके बाद में मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल फ्यूल पंप किस तरीके से वर्क करते हैं। फिर जो है लास्ट में इस चैप्टर में पढ़ेंगे हम description of coil ignition system और मैग्नेटो इग्निशन सिस्टम। टेंथ जो चैप्टर है इसके अंदर हम डीजल इंजन है उनके बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे कि फ्यूल पंप कैसे वर्क करता है, फ्यूल इंजेक्टर कैसे वर्क करते हैं, इंजेक्शन ऑफ फ्यूल का जो है डीजल इंजन में किस तरीके से मिस्ट फॉर्म में वो सप्लाई होता है, साथ में स्विर्ल और ओपन टाइप जो कंबशन चैम्बर है वो किस तरीके से वर्क करते हैं, इसकी स्टडी हम करेंगे। नेक्स्ट इलेवन चैप्टर में हम कूलिंग, लुब्रिकेशन एंड गवर्निंग के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरीके से जो है नेसेसिटी कूलिंग की आवश्यकता क्यों है, क्यों शीतलन किया जाता है इंजन का, कूलेंट जो यूज़ करते हैं उनकी प्रॉपर्टी, अच्छे कूलेंट की क्या क्या जो शीतलक है उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज होनी चाहिए, एक अच्छे लुब्रिकेंट है उसकी क्या क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए, लुब्रिकेशन जो है स्नेह जो है वो इंजन में किस लिए किया जाता है, कैसे फ्रिक्शन को कम करेगा और क्या क्या उसके बेनिफिट्स हैं, वो हम लुब्रिकेशन सिस्टम के जो है आईसी इंजन में किस किस तरीके से वो सारे पढ़ेंगे। साथ ही governing method of IC engine, अधिनियंत्रण जो है इंटरनल कंबशन इंजन का वो किस तरीके से किया जाता है वो पढ़ेंगे। ट्वेल्थ चैप्टर के अंदर हम आईसी इंजन परफॉर्मेंस के बारे में पढ़ेंगे कि बेसिक परफॉर्मेंस पैरामीटर कौन कौन से हैं, यांत्रिक दक्षता क्या होती है, जो है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी क्या है, दक्षता एफिशिएंसी होती क्या है, फिर ब्रेक पावर क्या है, सूचित शक्ति या इंडिकेटेड पावर क्या है, किस तरीके से हम 12.2 में पढ़ेंगे कि ब्रेक पावर का मेजरमेंट करते हैं रोप ब्रेक, प्रोनी ब्रेक और हाइड्रोलिक डायनामीटर से। साथ ही हम इसके अंदर इंडिकेटेड पावर है उसका मेजरमेंट किस तरीके से करते हैं, कैसे मोर टेस्ट जो है उससे वैल्यूज़ फाइंड आउट होगी। फिर एनर्जी बैलेंस शीट जो है आईसी इंजन के लिए वो भी बनाएंगे और साथ ही डिफरेंट जो है एफिशिएंसी है वो किस तरीके से आईसी इंजन की फाइंड आउट करते हैं और उनकी सिंपल न्यूमेरिकल प्रॉब्लम। थर्टीन चैप्टर के अंदर हम गैस टर्बाइन के बारे में बेसिक जो है नॉलेज वो प्राप्त करेंगे, जिसके अंदर classification, application of gas turbine क्या है, open cycle gas turbine, close cycle वो किस तरीके से वर्क करेगी, कांस्टेंट वॉल्यूम गैस टर्बाइन क्या होती है और किस तरीके से थर्मल एफिशिएंसी जो है गैस टर्बाइन की वो इंक्रीज़ कर सकते हैं रीजनरेशन, इंटरकूलिंग और रीहीटिंग से, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। फोर्टीन चैप्टर के अंदर एयर कंप्रेसर जो है बेसिक उसके बारे में नॉलेज प्राप्त करेंगे, जिसके अंदर classification of air compressors, usage of compressed air जो है उसके क्या क्या यूज़ होते हैं, संपीड़ित जो वायु है उसके साथ ही सिंगल स्टेज, मल्टी स्टेज जो रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर है वो कैसे वर्क करते हैं, पीवी डायग्राम जो है सिंगल स्टेज और मल्टी स्टेज का उसके बारे में, साथ ही इंटरकूलिंग का यूज़ करते हुए किस तरीके से हम प्रेशर राइज करते हैं, और लास्ट में पढ़ेंगे रोटरी और सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर्स है उनके बारे में किस तरीके से वो वर्क करते हैं, क्या क्या उनके टाइप्स हैं और वो जो रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर उनसे बेटर कैसे हैं। इस तरीके से यहाँ चौदह चैप्टर के अंदर हम डिफरेंट जो है एस्पेक्ट थर्मोडायनेमिक के और आईसी इंजन के वो हम पढ़ेंगे। साथ ही मैं आपको ये जानकारी देता हूँ कि सेकेंड ईयर के अंदर जो आपके लैब है उसके अंदर क्या क्या आपको प्रैक्टिकल परफॉर्म करना है, फाइल बनानी है, तो वो हमारे दस जो प्रैक्टिकल्स हैं वो इसमें दे रखे हैं हमने प्रैक्टिकल्स के अंदर, जिसमें कुछ स्टडी हैं और दो तीन जो हैं वो परफॉर्मेंस वाले हैं। तो फर्स्ट इसके अंदर हम देखेंगे वो है study of by models, chart and actual units के द्वारा इन टाइप की जो है बॉयलर्स, इसमें छः बॉयलर्स हैं, Cochrane, second Lancashire, third Babcock Wilcox, फिर सिक्स्थ है लामोंट बॉयलर, फिर बेंसन बॉयलर और स्किमिड हार्टमैन बॉयलर। इसके साथ ही 1.4 एंड 1.5 इसके अंदर बॉयलर माउंटिंग जो है वो क्या क्या होती है और एसेसरीज जो है वो क्या क्या होती है, उनकी स्टडी आपको चार्ट के सहायता से, मॉडल उनकी सहायता से और एक्चुअल यूनिट है तो उनकी सहायता से इन बॉयलर्स या स्टीम जनरेटर्स की स्टडी है जो अध्ययन हमें करना होगा। सेकंड जो है इसके अंदर हमें टू स्ट्रोक और फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन है उसके बारे में स्टडी करनी है। थर्ड के अंदर जो हमें study of four stroke diesel engine के बारे में करनी है। फिर जो है फोर्थ उसके अंदर स्टडी ऑफ कार्बोरेटर्स क्या है। फिर एम पी एफ आई सिस्टम जो है multi point fuel ignition system petrol engine में किस तरीके से वर्क करता है, इन सभी की स्टडी करनी है। सिक्स्थ और सेवन्थ के अंदर हमें जो परफॉर्मेंस वाले हैं जिसके अंदर हमें एसी जो मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल फीड पंप है पेट्रोल इंजन के लिए उसका डिसमेंटल जो है उन्हें सबके पार्ट्स को पृथक करना है और उनको फिर से असेंबल करना है और ये फाइंड आउट करना है कि कौन कौन से पार्ट्स में लगे होते हैं और किस तरीके के होते हैं। सेवन्थ के अंदर हमें करना होगा डीजल इंजन के अंदर फ्यूल पंप और जो इंजेक्टर है उनके बारे में।
एट्थ जो है उसके अंदर हमें एनर्जी बैलेंस शीट बनानी है डीजल इंजन के लिए, और साथ ही इंडिकेटेड पावर जो है और वेरियस एफिशिएंसी है वो हमें फाइंड आउट करनी है डीजल इंजन के लिए। नाइन्थ के अंदर हमें एनर्जी बैलेंस शीट बनानी है मल्टी सिलेंडर पेट्रोल इंजन के लिए और उनके अंदर विभिन्न एफिशिएंसी फाइंड आउट करनी है। ये चार जो है प्रैक्टिकल और परफॉर्मेंस वाले हैं। और लास्ट जो टेंथ है उसके अंदर हमें सिर्फ स्टडी करनी है डिफरेंट टाइप के जो एयर कंप्रेसर हैं वो कैसे होते हैं, और किसी एक कंप्रेसर के बारे में हम उसके पार्ट्स सारे जानेंगे और उसे डिसमेंटल करके देखेंगे कि कौन-कौन से उसमें पार्ट्स होते हैं। अब मैं आपको जानकारी दे दूं कि ME208 thermodynamic and I C engine, इनके लिए आपको जो किताबें हैं, बुक्स जो है कौन सा फॉलो करनी है। तो हिंदी मीडियम वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो थर्मल इंजीनियरिंग की बुक है वो वर्मा एंड गुलेचा जो है फर्स्ट नंबर लिखी हुई है, जो थर्मल इंजीनियरिंग हिंदी में वर्मा एंड गुलेचा, ये बुक आपके लिए बेस्ट है। और जो इंग्लिश मीडियम है उनके लिए बाकी जो बुक्स दे रखी हैं, वॉल्यूम फर्स्ट की माथुर मेहता की, आर के पुरोहित की, आर एस खुर्मी की और माथुर शर्मा की, ये बुक्स आपके लिए अच्छी रहेगी। तो इसमें इंग्लिश मीडियम वालों के लिए माथुर मेहता या माथुर मेहता और तिवारी साथ में एक और आती है, वो बुक्स आप फॉलो कर सकते हैं। तो इस तरीके से इन बुक्स को फॉलो करके आपने जो सिलेबस है वो कवर, सारा सिलेबस जो है वो कवर हो जाएगा। ठीक, ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये है इस तरीके से ME208 जो है सब्जेक्ट, उसके अंदर ये सिलेबस है, ये प्रैक्टिकल्स होंगे और ये हमें इस सत्र में इनको इस तरीके से इन इन टॉपिक्स को पढ़ना होगा। धन्यवाद।